Hello everyone, welcome to my channel. Go my name is Neetu. ये जो स्क्रीन पे आप इफ़ेक्ट देख रहे हैं, जो एक बॉक्स के ऊपर text का ट्रांसपेरेंट इफ़ेक्ट आया है, ये इफ़ेक्ट हम यूजुअली कैसे देते हैं, I am pretty much sure जिस मेथड से मैंने इसे किया है मोस्टली लोगों को ये पता होगा। एंड इसको करने के दो ऑप्शन हैं। फर्स्ट मैं लेयर्स पैनल ओपन कर लेती हूँ, यहाँ से मैं इसको डिलीट कर रही हूँ। ठीक है, हम ये इफ़ेक्ट कैसे दे सकते हैं, आपने एक स्क्वायर बनाया यहाँ से एक रेक्टेंगल लेके, ठीक है, इसका कलर मैं यहाँ से वाइट कर लेती हूँ एंड इसकी जो ट्रांसपेरेंसी है मैं यहाँ से इसको थोड़ा सा कम कर देती हूँ। ठीक है, अलाइन सेंटर। देन उसके बाद आप यहाँ से text ले लीजिए एंड कोई भी text आप टाइप करना चाहते हैं, ट्रांसपेरेंट मैं यहाँ पे लिख रही हूँ, कंट्रोल टी एंड ऑल्ट के साथ मैं इसको थोड़ा सा बड़ा कर लूँगी। ये जो ट्रांसपेरेंट लिखा हुआ है, अगर मुझे इस text पे ट्रांसपेरेंसी करनी है, मैं चाहती हूँ कि बैकग्राउंड यहाँ से शो हो, जिस मेथड से मैं अभी करूँगी मोस्टली लोग आई होप सो कि इसी ये मेथड सबको ही पता होगा। ठीक है, मैं क्या करूँगी, मैं कंट्रोल प्रेस करूँगी एंड यहाँ पे इस पर जो टी वाला थंबनेल वाला आइकन है यहाँ पर मैं क्लिक करूँगी तो ये इसका सिलेक्शन बना देगा एंड यहाँ से मैं इस लेयर की विजिबिलिटी लेयर ऑफ कर दूँगी एंड ये वाला रेक्टेंगल वाला लेयर सेलेक्ट करूँगी एंड यहाँ से मैं अप्लाई करूँगी इस पर लेयर मास्क। ठीक है, अभी ये उल्टा है, आप यहाँ से कंट्रोल आई प्रेस कर दो तो ये इन्वर्ट हो जाएगा। बट इसमें एक प्रॉब्लम ये है कि अगर आपको text एडिट करना है तो अगेन आपको ये मेथड फिर से करना पड़ेगा, तो ये थोड़ा लेंदी प्रोसेस है। ठीक है, अगर मुझे ये चेंज करना है सपोज़, तो ये कैसे होगा, मैं इस वाले इमेज पे हूँ, ठीक है, एंड यहाँ से मैंने सेम वही क्रिएट किया एक शेप लेके, कलर में इसका यहाँ से वाइट एंड ओपेसिटी मैं इसकी यहाँ से थोड़ी सी कम कर रही हूँ। ठीक है, और text जो है मैं यहाँ से ये वाला text ही ले लेती हूँ। ठीक है, अब ये कैसे होगा, आप इस लेयर पे ट्रांसपेरेंट वाली यानी कि text लेयर पे आप डबल क्लिक करोगे, यहाँ पर ब्लेंडिंग ऑप्शंस में आपको जाना है, यहाँ पे आपको दिखेगा नॉकआउट, नॉकआउट में आपको चूज़ करना है शैलो एंड उसके बाद ये जो इसकी फिल ओपेसिटी है इसको आप यहाँ से कम कर दो। जैसे ही आप इसको यहाँ से कम करोगे तो ये ऑटोमेटिक ही text जो है वो आपका ट्रांसपेरेंट हो जाएगा। एंड इसमें आपका ये बेनिफिट है कि अगर आप text यहाँ से वापस से, सपोज़ मुझे ये text नहीं चाहिए तो मैं यहाँ से इफ़ेक्ट लिखूँगी, ठीक है, तो ये यहाँ से आप text चेंज कर सकते हो। बट इस केस में क्या था, इस केस में आप text चेंज नहीं कर सकते हो, करना होगा तो अगेन ये मेथड अप्लाई करना होगा, ये लेंदी प्रोसेस है। तो ये थी आज की tip. If you like this video please like, share and subscribe. Thank you, thank you so much for watching.